Hi friends, welcome channel fact Ganesha. तो दोस्तों, शादी के बाद बेटियों को क्यों नहीं देना चाहिए आचार, जानिए सही कारण। जी हाँ दोस्तों, आपके घर में दादी नानी से खूब सुना होगा कि जिस बेटी की शादी हो गई है उसे आम, आंवला, मिर्च किसी भी तरह का आचार नहीं देना चाहिए। लेकिन क्या दोस्तों आप जानते हैं कि इसके पीछे क्या कारण है? तो चलिए दोस्तों जानते हैं इसके पीछे का सही कारण। दोस्तों यदि आप जानना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, बेल आइकन प्रेस करके ऑल बटन पर क्लिक जरूर करें। तो चलो शुरुआत करते हैं वीडियो से। तो दोस्तों, हिंदू विवाह सिर्फ लड़के और लड़की का विवाह नहीं होता है, बल्कि दो परिवार भी जुड़ते हैं। इसी के कारण एक लड़की को ससुराल के साथ साथ मायके के कुछ रिवाजों को जिंदगी भर निभाना पड़ता है। जी हाँ दोस्तों, हर माँ बाप को ये सपना होता है कि जहाँ घर में उनकी बेटी जा रही हो वहाँ वो हमेशा सुख में रहे, परिवार की हर समस्या से खूब प्यार मिले और हमेशा जी हाँ और हमेशा अच्छी सेहत रहे। लेकिन कई बार हम ऐसी गलती कर देते हैं जिसका असर लड़की के साथ साथ मायके वालों को भी झेलना पड़ता है। जी हाँ दोस्तों, आपने कई बार सुना होगा कि शादीशुदा बेटी को कभी भी आचार नहीं देना चाहिए। जी हाँ, सही सुना, आचार नहीं देना चाहिए। आमतौर पर लोग इसे अनदेखा कर देते हैं, लेकिन जानिए आखिर क्यों बेटी को आचार ससुराल से लेकर नहीं जाना चाहिए। शास्त्र के अनुसार माना जाता है कि बेटी को मायके से कभी भी किसी तरह का आचार लेकर नहीं जाना चाहिए, क्योंकि इससे रिश्तों में खटास उत्पन्न होती है। जिस घर में बेटी को आचार दिया जाता है दोस्तों, उस घर में बेटी कभी भी सुखी नहीं रह सकती है। जी हाँ, उनको मानसिक दोस्तों उसको मानसिक, शारीरिक या फिर आर्थिक समस्या का सामना करना पड़ सकता है। ससुराल से उसे किसी न किसी से ताने सुनने पड़ते हैं। दोस्तों अगर सास में गृह क्लेश नहीं है तो उसे शारीरिक समस्या का सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों इसलिए दोस्तों इसलिए मायके से ससुराल आचार नहीं लाना चाहिए। तो मानसिक, शारीरिक या फिर आर्थिक समस्या उनको झेलनी पड़ सकती है। तो दोस्तों अवश्य ध्यान रखें, दोस्तों मायके से ससुराल आचार नहीं ले जाना चाहिए। तो दोस्तों ये अवश्य ध्यान रखें। दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स में जय श्री महालक्ष्मी नमः अवश्य लिखिएगा। धन्यवाद।